क्रिकेट जगत में बहुत नाम कमाया है कि मुरली विजय और क्रिकेट और दिनेश कार्तिक की बहुर ही अच्छी दोस्ती थी पर इनकी दोस्ती में उस समय दरार पड़ गई जब दिनेश कार्तिक को पता चला कि उनकी बीबी का अफेर उनके ही खास दोस्त मुरली विजय से चल रहा है इस बात से काफी दुखी हुए थे आपकी जानकारी के लिए बता दे की दिनेश कार्तिक इस बात से बहुत ही हताश होगे थे हाला कि दिनेश कार्तिक इस बात का अधिक बवंडर नहीं बनाना चाहते थे और नहीं चाहते थे की इस बात की खबर मीडिया में पहुँचे इसी कारण से उन्होंने अपनी बीबी निकिता को तलाग दे दिया उसके पस्चात मुरली विजे ने वर्ष 2012 में निकिता से शादी कर ली और इस तरह से मुरली विजे और दिनेश कार्तिकी दोस्ती हमेशा हमेशा के लिए दुश्मनी में बदल गई फिलहाल दोनों ही कपल अपनी अपनी नीजी जिन्दगी के साथ काफी खुश है